Hello everyone, welcome to our channel Perfect Pharmacy. मैं हूं सुनीता कंवर और हमारे चैनल पे आपको b pharmacy से रिलेटेड एंड जनरल फार्मेसी से रिलेटेड वीडियो जो हैं वो देखने को मिलती हैं। तो अगर आप फार्मेसी रिलेटेड नॉलेज लेना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड अपने फ्रेंड्स के साथ भी चैनल को शेयर कीजिएगा। सो, आज के वीडियो में हम b pharmacy 1st semester का बेसिक इंट्रोडक्शन जो है वो जानने वाले हैं कि फ़र्स्ट सेमेस्टर में हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं, प्रैक्टिकल से रिलेटेड जानकारी एंड मेनली syllabus क्या रहता है सभी सब्जेक्ट्स का, एंड b pharmacy में pass fail system क्या रहता है वो भी हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। सो, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं इसका मतलब या तो आप b pharma में एडमिशन ले चुके हैं या फिर एडमिशन लेने की आप सोच रहे हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए ये वीडियो आप एंड तक देखिएगा। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि b pharma 1st semester के अंदर हमें कौन-कौन से सब्जेक्ट्स जो हैं वो पढ़ने होते हैं। सो, हमारे पास फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर मेनली सिक्स सब्जेक्ट्स होते हैं। सबसे first subject is human anatomy and physiology first, second is pharmaceutical analysis first, third is pharmaceutics first, fourth is pharmaceutical inorganic chemistry, fifth is communication skills and sixth is remedial biology और रेमेडियल मैथमेटिक्स। सो जो ये पांच सब्जेक्ट्स होते हैं, शुरू के पांच सब्जेक्ट्स, ये तो सभी के लिए कंपलसरी होते हैं, बट जो ये लास्ट सब्जेक्ट है रेमेडियल बायोलॉजी और रेमेडियल मैथमेटिक्स, तो इसके अंदर आपको थोड़ा कन्फ्यूजन हो रहा होगा। सो कन्फ्यूजन वाली कोई बात नहीं है। जैसे कोई स्टूडेंट ट्वेल्थ क्लास में उसके पास बायोलॉजी हो, मतलब पी सी बी हो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, तो उसे जो है रेमेडियल मैथमेटिक्स वाला सब्जेक्ट पढ़ना होता है फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर। एंड जिस स्टूडेंट के पास इलेवन ट्वेल्थ क्लास के अंदर जो है मैथमेटिक्स होती है, मतलब पी सी एम होती है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, तो उसे जो है फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर रेमेडियल बायोलॉजी पढ़नी होती है। मतलब जो सब्जेक्ट आप पढ़ चुके हैं इलेवन ट्वेल्थ के अंदर, उससे ओपोजिट सब्जेक्ट जो है वो आपको यहाँ पर पढ़ना होता है, जिससे कि आपको बायोलॉजी एंड मैथमेटिक्स दोनों की बेसिक नॉलेज जो है वो रहे, इसलिए यहाँ पर एक सब्जेक्ट आपको पढ़ना होता है। एंड सबसे बड़ा डाउट ये रहता है कि जिसके पास इलेवन ट्वेल्थ के अंदर मैथ्स एंड बायोलॉजी दोनों थी, मतलब पी सी एम बी थी, तो वो कौन सा सब्जेक्ट पढ़ेगा। So pharmacy council of India के अकॉर्डिंग जिनके पास मैथ्स एंड बायोलॉजी दोनों थे ट्वेल्थ क्लास के अंदर, तो उसे जो है इन दोनों में से कोई भी सब्जेक्ट नहीं पढ़ना होगा और उसे जो है सिर्फ और सिर्फ फाइव सब्जेक्ट्स जो है वो फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर पढ़ने होंगे। सो बेसिक जो हमारे पास सब्जेक्ट्स होते हैं वो सिक्स सब्जेक्ट्स होते हैं, या फिर किसी के लिए जो है सिर्फ और सिर्फ फाइव सब्जेक्ट्स जो है वो होते हैं, ठीक है। नाउ b pharmacy के अंदर क्या होता है, Practicals का भी सिस्टम होता है, मतलब लैब के अंदर आपको प्रैक्टिकल कराए जाते हैं। तो यहाँ पर जो ये स्टार्टिंग के फोर सब्जेक्ट्स हैं ये मेन सब्जेक्ट्स हैं, इनके जो प्रैक्टिकल है कराए जाते हैं फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर, ठीक है। एंड इन सब्जेक्ट्स में से जो ये स्टार्टिंग के चार सब्जेक्ट है ये मेन सब्जेक्ट है, इनके एग्जाम जो है वो यूनिवर्सिटी की तरफ से होते हैं। एंड जो ये दोनों सब्जेक्ट्स हैं इनके एग्ज़ाम जो है वो सिर्फ और सिर्फ कॉलेज के अंदर ही होते हैं। फाइनल एग्ज़ाम जो होंगे वो भी इन दोनों सब्जेक्ट के कॉलेज के अंदर ही होते हैं। यूनिवर्सिटी की तरफ से जो है इन दोनों सब्जेक्ट्स के अंदर कोई इंटरफेरेंस नहीं रहता है, ठीक है। तो बेसिकली चार मेन एंड इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हो गए जिनका एग्ज़ाम जो है वो भी यूनिवर्सिटी की तरफ से होता है एंड फाइनल जो Practicals होते हैं उसके अंदर भी एक्सटर्नल आते हैं इन चारों सब्जेक्ट्स के लिए।
एंड जो ये दो सब्जेक्ट है ये मेनली कॉलेज के अंदर ही इनके एग्जाम्स एंड बाकी सब चीज़ें जो है वो कंडक्ट कराई जाती है, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि हर एक एक सब्जेक्ट के अंदर हमें पढ़ना क्या होता है। सो, सबसे पहला हमारा जो सब्जेक्ट आता है वो है human anatomy and physiology first. तो इसके नाम से जो हमें पता चल रहा है, एनाटमी का मतलब होता है कि स्ट्रक्चर क्या है एंड फिजियोलॉजी का मतलब होता है कि वर्किंग क्या है। तो हमारी बॉडी के हर एक एक ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, उसका स्ट्रक्चर क्या है एंड उसकी वर्किंग क्या है, वो जो है कंप्लीट हम इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ते हैं। मतलब ह्यूमन बॉडी के बारे में ही हम इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ेंगे। मतलब सबसे पहले basic introduction to human body हम पढ़ेंगे, then cellular and tissue level of organisation पढ़ेंगे, देन इंटेग्यूमेंट्री सिस्टम मतलब जो स्किन का कंप्लीट सिस्टम है हमारी बॉडी पे उसके बारे में हम पढ़ेंगे, स्केलेटल सिस्टम के बारे में हम पढ़ेंगे, जॉइंट्स के बारे में पढ़ेंगे, देन बॉडी फ्लूइड्स जो हैं अलग-अलग तरह के उनके बारे में पढ़ेंगे, ब्लड के बारे में पढ़ेंगे, लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, देन पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे, स्पेशल सेंसेस जैसे कि आइज़ हो गए, ईयर हो गए, नोज़ हो गए, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। एंड लास्ट जो है कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, इसके बारे में भी हम इस सब्जेक्ट के अंदर फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर पढ़ेंगे। देन इसी सब्जेक्ट का सेकेंड पार्ट हमारे पास सेकेंड सेमेस्टर के अंदर आता है, तो उसके अंदर हम बाकी जो यहाँ पर सिस्टम्स बच गए हैं बॉडी के उन्हें हम सेकेंड सेमेस्टर के अंदर डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो ये सिंपली हो गया human anatomy and physiology first के बारे में, जिसके अंदर हम ह्यूमन बॉडी के बारे में जो है वो पढ़ते हैं। नाउ नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारे पास आता है फार्मास्यूटिकल एनालिसिस फर्स्ट। सो इस सब्जेक्ट के अंदर क्या होता है कि basically quantitative and qualitative analysis जो है चीज़ों का वो करा जाता है एंड वो टाइट्रेशन मेनली इस सब्जेक्ट के अंदर हम पढ़ते हैं। तो टाइट्रेशन की मदद से एनालिसिस करा जाता है अलग-अलग केमिकल कंपाउंड्स का। जैसे कि इसके अंदर हमारे पास टॉपिक्स आएंगे डिफरेंट टेक्निक्स ऑफ एनालिसिस, मतलब अलग-अलग एनालिसिस की टेक्निक्स क्या-क्या हो सकती हैं। Then preparation and standardisation of various solutions, मतलब अलग-अलग मोलैरिटी एंड नॉर्मेलिटी के सोल्यूशंस को हम किस तरीके से बना सकते हैं, किस तरीके से उनका स्टैंडर्डाइजेशन कर सकते हैं। देन फार्माकोपिया के बारे में हम इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ेंगे। फार्माकोपिया जो है स्टैंडर्ड बुक होती है फार्मेसी की, एंड अलग-अलग जो कंट्रीज़ होती है उनकी अलग-अलग फार्माकोपिया होती है, जैसे इंडियन फार्माकोपिया हो गई, ब्रिटिश फार्माकोपिया हो गई, यूनाइटेड स्टेट्स फार्माकोपिया हो गई। तो ऐसे अलग-अलग कंट्रीज़ की अलग-अलग फार्माकोपिया होती है, ये स्टैंडर्ड बुक होती है फार्मेसी की। देन लिमिट टेस्ट के बारे में हम पढ़ते हैं, जैसे क्लोराइड का लिमिट टेस्ट हो गया। नाउ नेक्स्ट जो है अलग-अलग तरह के टाइट्रेशंस हम लोग इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ेंगे, जैसे कि acid base titrations, non aqueous titrations, precipitation titrations, complexometric titration, diazotization titration, redox titrations. So titrations के बारे में ही जो है हम इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ेंगे। देन इसके बाद में कंडक्टोमेट्री, पोटेंशियोमेट्री, पोलैरोग्राफी, इन सब के बारे में भी हम इस सब्जेक्ट के अंदर पढ़ेंगे। सो, जो ये फार्मास्यूटिकल एनालिसिस का सब्जेक्ट होता है फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर, इसे सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट सब्जेक्ट जो है फ़र्स्ट सेमेस्टर का माना जाता है। बट ऐसा होता नहीं है, अगर आप इस सब्जेक्ट को बहुत ही ध्यान से और आराम से समझ के पढ़ेंगे तो बहुत ही ईजिली ये सब्जेक्ट क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जनरली हमेशा यही होता है कि फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स की बैक जो है वो फार्मास्यूटिकल एनालिसिस के अंदर ही आती है। तो इस सब्जेक्ट पर आपको थोड़ा एक्स्ट्रा फोकस करना होगा।
Now next subject is pharmaceutics first. So इस सब्जेक्ट के अंदर मेनली सबसे इंपॉर्टेंट जो हम चीज़ पढ़ते हैं वो है कि अलग अलग तरह के डोजेज फॉर्म क्या होते हैं किसी भी ड्रग के या मेडिसिन के। जैसे कि कोई ड्रग जो है वो सिरप फॉर्म में आती है, कोई टैबलेट फॉर्म में आती है, कोई कैप्सूल फॉर्म में आती है। ऐसे अलग अलग जो डोजेज फॉर्म होती है ड्रग की, मेनली हम उसके बारे में पढ़ेंगे इस कंप्लीट सब्जेक्ट के बारे में। तो फार्मेसी से रिलेटेड जो सबसे इंपॉर्टेंट यही सब्जेक्ट हो गया, क्योंकि इसके अंदर मेडिसिन की नॉलेज जो है या फिर जो अलग अलग मेडिसिन किस किस फॉर्म में होती है वो नॉलेज हमारे पास इसी सब्जेक्ट के अंदर आनी स्टार्ट हो जाती है। सो, इसके अंदर जो जो टॉपिक्स हम पढ़ने वाले हैं, सबसे पहला history of profession of pharmacy in India, मतलब इंडिया के अंदर जो फार्मेसी प्रोफेशन की हिस्ट्री है वो हम लोग सबसे पहले देखेंगे। देन फार्मेसी जो है वो करियर के रूप में किस तरीके से हो सकता है वो हम देखेंगे। देन फार्माकोपिया जो अभी हमने देखा था एनालिसिस के अंदर, वही सेम फार्माकोपिया के बारे में हम फार्मास्यूटिक्स के अंदर भी पढ़ेंगे। देन डोजेज फॉर्म के बारे में, प्रिस्क्रिप्शन के बारे में, पोसोलॉजी के बारे में, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। देन फार्मास्यूटिकल कैलकुलेशंस के बारे में पढ़ेंगे। देन जो अलग अलग डोजेज फॉर्म है जैसे पाउडर हो गए, लिक्विड डोजेज फॉर्म हो गए, मोनोफेजिक लिक्विड्स हो गए, बायफेजिक लिक्विड जिसके अंदर इमल्शन एंड सस्पेंशन आते हैं, then suppositories, then pharmaceutical incompatibilities and last is semi solid dosage form. So इन सारी चीज़ों के बारे में जो हम फार्मास्यूटिक्स फर्स्ट सब्जेक्ट के अंदर पढ़ेंगे। Now next subject is pharmaceutical inorganic chemistry. So eleven twelfth के अंदर भी हमने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के बारे में पढ़ा था, तो उसी तरीके से जो है हम यहाँ पर कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में डिटेल के अंदर स्टडी करेंगे, ठीक है। सो इसके अंदर जो जो टॉपिक्स हमारे पास आते हैं, इसके अंदर सबसे पहले तो हिस्ट्री ऑफ फार्माकोपिया हमें स्टडी करनी है। देन लिमिट टेस्ट के बारे में जो है वो हमें इस सब्जेक्ट के अंदर भी स्टडी करना है। Then acids, bases and buffers के बारे में स्टडी करना है। Then major extra and intracellular electrolytes क्या क्या होते हैं उसके बारे में पढ़ना है। देन डेंटल प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पर जो ये टर्म्स हैं जैसे dental products, gastrointestinal agents, इसके अंदर एसिडिफायर्स, एंटासिड्स, कैथेरेटिक्स, एंटीमाइक्रोबियल्स, ये टर्म्स की हमें सिर्फ डेफिनेशन देखनी है। देन उसके बाद में इनके अंदर कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स आते हैं उनके बारे में जो है डिटेल में हमें इस सब्जेक्ट के अंदर स्टडी करनी है। नेक्स्ट जो हमारे पास टर्म्स आती है expectorants, emetics, haematinics, poison and antidote, astringents, then last is radio pharmaceuticals. So ये सारे टॉपिक्स जो है इनके बारे में हम फार्मास्यूटिकल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर स्टडी करेंगे। मेनली इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो है उनके बारे में हम डिटेल के अंदर इस सब्जेक्ट के अंदर स्टडी करने वाले हैं। नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारे पास आता है कम्युनिकेशन स्किल्स। सो इसके अंदर बेसिक जो कम्युनिकेशन स्किल्स के अंदर टॉपिक्स आते हैं वही हम इसके अंदर स्टडी करेंगे। एंड ये सब्जेक्ट बहुत ही ईजी रहने वाला है। एंड इसके एग्जाम जो है वो हमें यूनिवर्सिटी की तरफ से इसके एग्जाम भी नहीं होंगे, तो इस सब्जेक्ट की ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही आराम से हमें इसे पढ़ना है। कॉलेज लेवल पर जितना हमें ये सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा उतना हमें पढ़ना है, एंड उसी के बेसिस पे जो है एग्जाम इसके होंगे। सो इसके अंदर ग्रुप डिस्कशंस के बारे में, प्रेजेंटेशंस के बारे में, इंटरव्यू स्किल्स के बारे में, बेसिक लिसनिंग स्किल्स के बारे में, देन जो इफेक्टिव रिटन कम्युनिकेशन होता है, इन सब चीज़ों के बारे में जो इस सब्जेक्ट के अंदर हमें पढ़ना है। देन हमारे पास में ये दो सब्जेक्ट्स आते हैं जो कि ऑप्शन में रहते हैं, रेमेडियल बायोलॉजी और रेमेडियल मैथमेटिक्स। सो सबसे पहले हम देखते हैं कि रेमेडियल बायोलॉजी के अंदर हमें क्या पढ़ना होता है। तो इलेवन ट्वेल्थ के अंदर जो बेसिक बायोलॉजी पढ़ी थी वही सारे टॉपिक्स जो इसके अंदर आते हैं। तो जिन्होंने बायोलॉजी नहीं पढ़ी है उन्हें यहाँ पर वो सारे टॉपिक्स पढ़ने होंगे। सो इसके अंदर क्या क्या टॉपिक्स आते हैं, जैसे लिविंग वर्ल्ड के बारे में आ गया, then morphology of flowering plants के बारे में आ गया, देन बॉडी के फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन के बारे में आ गया, डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन के बारे में आ गया, breathing and respiration, then excretory products and the elimination, then जो न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है, देन केमिकल कोऑर्डिनेशन जो होता है जिसके अंदर एंडोक्राइन ग्लैंड्स वगैरह आते हैं, देन ह्यूमन रिप्रोडक्शन के बारे में, then plants and mineral nutrition के बारे में। मतलब इस सब्जेक्ट के अंदर सारे के सारे जो इलेवन ट्वेल्थ के अंदर हमने टॉपिक्स पढ़े थे वही हमें ब्रीफ के अंदर पढ़ने होते हैं। नेक्स्ट आता है रेमेडियल मैथमेटिक्स। तो इसके अंदर भी जो भी बेसिक मैथमेटिक्स इलेवन ट्वेल्थ के अंदर स्टडी की होती है वही सब इसके अंदर आती है, जैसे लॉगरिथम्स के बारे में, मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट्स के बारे में, देन कैलकुलस के बारे में। सो जो बेसिक मैथमेटिक्स है वो हमें यहाँ पर पढ़नी होती है। एंड इसमें बिल्कुल भी टेंशन लेने की बात नहीं है कि यहाँ पर अब हमें मैथ्स पढ़नी पड़ेगी, तो ऐसा कुछ नहीं, बहुत ही सिंपल सी मैथ्स होती है, कॉलेज में जो पढ़ाई जाती है वही फिर एग्जाम में पूछी जाती है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो सिंपली थ्योरी का syllabus जो है वो ये सब हो गया ना। हम देखते हैं कि प्रैक्टिकल के अंदर हमें क्या-क्या इनके अंदर करवाया जाएगा। सो, सबसे पहले जो human anatomy and physiology first है, इसके प्रैक्टिकल के अंदर हमें माइक्रोस्कोपिकल स्टडी बताई जाएगी कुछ चीज़ों की, जैसे कि epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, nervous tissue, इन सब की जो माइक्रोस्कोपिक स्टडी है वो हमें करनी होगी। Then bleeding time, clotting time, blood group, ये सब चीज़ें डिटरमाइन करना, मतलब बहुत ही बेसिक से Practicals जो है इसके होंगे। एंड ये जो है प्रैक्टिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे जाकर के हमारी डेली लाइफ में भी ये काम आने वाले हैं, इसलिए एच ए पी के जो Practicals है human anatomy and physiology first के, वो बहुत ही ध्यान से आप लोग करना। नाउ नेक्स्ट आता है फार्मास्यूटिकल एनालिसिस। तो इसके प्रैक्टिकल के अंदर हमें लिमिट टेस्ट करने होते हैं, देन कुछ कंपाउंड्स जो होते हैं उनका प्रिपरेशन एंड उनका स्टैंडर्डाइजेशन हमें करना होता है, देन ऐसे करना होता है बहुत सारे कंपाउंड्स का जिसके अंदर क्या होती है टाइट्रेशंस करनी होती हैं। सो जो फार्मास्यूटिकल एनालिसिस है इसके हर एक एक प्रैक्टिकल को बहुत ही ध्यान से आपको सीखना होगा क्योंकि ये जो है ये मेन बेसिस होता है फाइनली जो हमें ड्रग्स वगैरह मैन्युफैक्चर करनी होती है उसका बेसिस होता है फार्मास्यूटिकल एनालिसिस। तो इसलिए इसके जो भी Practicals है वो बहुत ही ध्यान से आपको करने होंगे। देन नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारे पास आता है फार्मास्यूटिक्स। तो इसके अंदर क्या होगा, जैसे हम थ्योरी के अंदर सारे के सारे डोजेज फॉर्म के बारे में स्टडी करेंगे तो वहीं प्रैक्टिकल के अंदर हम क्या है सिरप्स बनाएंगे, एलिक्सर्स बनाएंगे, सोल्यूशंस बनाएंगे, सस्पेंशन, इमल्जन, इन सब का जो है प्रिपरेशन हम लोग लैब के अंदर करेंगे। तो ये वाला सब्जेक्ट जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो इस सब्जेक्ट को आप बहुत ही अच्छे से पढ़िएगा। नेक्स्ट आता है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के जो Practicals है वो कुछ हद तक सेम सेम रहेंगे, जैसे कि एनालिसिस के अंदर Practicals थे, इसके अंदर भी हमें लिमिट टेस्ट करने होंगे, देन इसके अंदर हमें कुछ आइडेंटिफिकेशन टेस्ट करने होंगे, देन प्योरिटी के लिए टेस्ट करने होंगे, या फिर कुछ कंपाउंड्स जो है उनका प्रिपरेशन हमें यहाँ पर करना होगा। ठीक है, सो ये था कंप्लीट बेसिक इंट्रोडक्शन सारे के सारे सब्जेक्ट्स के बारे में कि आपको फ़र्स्ट सेमेस्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ना होगा।
नाउ नेक्स्ट पॉइंट हम ये देखेंगे कि जो b pharmacy है इसके अंदर Pass fail का सिस्टम क्या होता है, मतलब कितने मार्क्स के ऊपर आप पास होते हैं, कितने मार्क्स के ऊपर आप फेल होते हैं। तो जनरली जैसा हमने इलेवन ट्वेल्थ के अंदर देखा था वहाँ पर Passing जो मार्क्स थे वो थर्टी थ्री परसेंट होते थे, बट यहाँ पर b pharmacy के अंदर क्या होता है, Passing marks जो है वो कंप्लीट फिफ्टी परसेंट होते हैं। तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर आप लेके आएंगे तो ये आप पास होंगे, नहीं तो फिर आप फेल हो जाएंगे। अब यहाँ पर भी जो थ्योरी वाला पार्ट होता है उसके अंदर फिफ्टी परसेंट मार्क्स अलग से लाने होते हैं एंड जो प्रैक्टिकल वाला पार्ट होता है उसके अंदर भी फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है वो आपके अलग से आने चाहिए। अब जो थ्योरी है इसमें सेवेंटी फाइव मार्क्स का तो हमारा यूनिवर्सिटी की तरफ से पेपर होता है मेन सब्जेक्ट का, एंड जो इसके अंदर ट्वेंटी फाइव मार्क्स होते हैं वो हमारे इंटरनल एग्जाम के बेसिस पर जाते हैं। मतलब जो सेशनल एग्जाम्स होते हैं कॉलेज के अंदर इंटरनल एग्जाम्स, उसमें से जो है ट्वेंटी फाइव मार्क्स जाते हैं। सो इस तरीके से जो है टोटल हंड्रेड मार्क्स होते हैं, इसमें से हमें फिफ्टी मार्क्स जो है वो कंप्लीट लाने होते हैं, तभी जो है हम लोग उस सेमेस्टर के अंदर या फिर उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर पास होते हैं। वहीं प्रैक्टिकल के अंदर भी कुछ मार्क्स जो होते हैं वो इंटरनल जाते हैं, कुछ मार्क्स जो है वो एक्सटर्नल जाते हैं। टोटल जितने मार्क्स हैं उसमें से फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर हमारे आते हैं तो ही हम उसमें पास माने जाते हैं। मतलब थ्योरी के अंदर हमें अलग से फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने होंगे एंड प्रैक्टिकल के अंदर हमें अलग से फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाने होंगे, उसके बाद ही जो है ओवरऑल हम उस सेमेस्टर के अंदर पास माने जाएंगे। सो इसलिए पास होने के लिए सबसे मेन चीज़ आपको ये याद रखनी है कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है वो b pharmacy के अंदर आने चाहिए अगर आपको उस सेमेस्टर के अंदर पास होना है तो। ओके, सो यहाँ पर जो भी पॉइंट्स हमें डिस्कस करने थे वो कंप्लीट होते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी एंड आपके जो भी डाउट्स थे वो सब क्लियर हो गए होंगे। इस चैनल पर हम 1st semester के लेक्चर वीडियोस एंड जो प्रॉपर नोट्स है वो भी प्रोवाइड करवाते हैं and previous year question paper and उनके सोल्यूशंस, मतलब हर तरह की b pharmacy के syllabus से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको इस चैनल पर मिलेगी। तो आप चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड अगर अभी भी आपको कोई डाउट रह गया हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So thank you so much इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए एंड चैनल को सपोर्ट करने के लिए।